हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही स्पेशल होने वाली है क्योंकि आज मैं आपके साथ बहुत ज़बरदस्त और लजीज anda chingari ki recipe share करने वाली हूँ। अगर आप लोग भी आम रूटीन में दाल सब्ज़ी या गोश्त वगैरह खा खा कर थक चुके हैं तो कुछ रूटीन से हटकर भी बनाना चाहिए। तो आज मैं आपके साथ anda chingari ki recipe share कर रही हूँ। अगर आप लोगों को ये हमारी आसान सी रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। तो चलिए अब अपनी रेसिपी को बनाना कर लेते हैं शुरू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए यहाँ पर सबसे पहले हमने anda chingari के लिए दो अदद अंडे लिए और इसमें तकरीबन वन पिंच हमने नमक डाला और उसके अलावा थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया खूबसूरती के लिए। तो अब हम यहाँ पर अंडे को कर लेंगे बीट अच्छे से। नहायत आसान रेसिपी और बहुत ही जल्दी से बनकर तैयार हो जाता है। देखिए अंडा यहाँ पर हमारा बीट हो चुका है। उसके अलावा यहाँ पर हमने Boiled Eggs लिए हैं, मैंने चार अदद लिए थे और एक अंडे के हमने चार पीस काटे हैं। तो ये हम कर देते हैं साइड पे और जो हमने अपना अंडा बीट किया उसका हम omelette बना लेंगे साथ ही साथ। और अब हम यहाँ पर अपनी anda chingari ki recipe को बनाना करते हैं शुरू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए सबसे पहले हमने एक अदद कढ़ाई ली और इसमें Half Cup हम डाल देंगे ऑयल का और ऑयल को हमने यहाँ पर करना है गर्म। ये देखिए माशाल्लाह से जो हमने अपना अंडा अभी फेंट के रखे थे दो, उनको हमने अच्छे से उनका omelette एक बना लिया। इसको अब हम साइड पर रख देते हैं और ऑयल यहाँ पर गर्म हो चुका है। अब इसमें हम तकरीबन वन टीस्पून साबुत ज़ीरा का डालेंगे और साबुत ज़ीरा पहले डालने से यकीन करें इतना ज़बरदस्त टेस्ट आता है कि मैं आपको क्या ही बताऊँ। बस अब अपने यहाँ पर ज़ीरे को क्रैकल करना है और देखिए यहाँ पर ज़ीरा क्रैकल हो चुका है। इस स्टेज पे इसमें जाएगी प्याज, जो कि हमने लिया एक अदद मीडियम साइज़ की प्याज ली थी और इसको चॉप कर लिया, ये हम इसमें डाल देंगे। तो बहुत ही आसान रेसिपी है, आप रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप follow करते जाएँ और नहायत आसान है। अगर कभी आप लोग का कुछ जल्दी से बनाकर खाने का दिल कर रहा है, मेहनत करने का दिल नहीं कर रहा, तो आप ये anda chingari ki recipe बना सकते हैं। ये भी किसी रेस्टोरेंट की रेसिपी से कम नहीं है। अब साथ ही इसमें यहाँ पर जाएगा वन टेबलस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट। प्याज देखें हम सोटे कर चुके हैं। वन टेबलस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डाला और एक से दो मिनट तक लहसुन अदरक के पेस्ट की भुनाई करेंगे जब तक कि इसका जितना भी कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। तो देखें माशाल्लाह से यहाँ पर लहसुन अदरक का पेस्ट भी अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें जाएंगे यहाँ पर कुछ मसाले हमारे घर के, जिससे अच्छा सा टेस्ट डेवलप होगा। तो सबसे पहले one teaspoon red chili powder लिया, उसके अलावा वन फोर टीस्पून हमने हल्दी का लिया, साथ ही इसमें जाएगा वन टीस्पून धनिया पाउडर का और उसके अलावा वन टीस्पून हमने chat masala लिया है। ये आप लोग डालना चाहें तो डाल सकते हैं, ऑप्शनल है बिल्कुल। और उसके अलावा वन टीस्पून ही ज़ीरा पाउडर लिया और साथ ही इसमें जाएगा वन टीस्पून नमक का, जो कि आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर सकते हैं। और बस ये हमारे यहाँ पर सिंपल मसाले हैं जो कि हमारी anda chingari ki recipe में यूज़ होंगे। नहायत आसान, देखें ये सारे मसाले हर घर में मौजूद होते हैं, तो अब आप ये बहाना भी नहीं कर सकते कि घर में ये भी चीज़ नहीं है, ये भी नहीं है। आसानी से आप बना सकते हैं और बनाकर इंजॉय कर सकते हैं। अब मसाले की हमने यहाँ पर अच्छी सी बुनाई करनी है, तो थोड़ा सा हम इसमें पानी डाल देंगे ताकि हमारा जो मसाला है वो जले ना और मसाले की भुनाई भी अच्छी सी हो। क्योंकि मैं आपको बार बार बताती हूँ, अगर आप किसी चीज़ का टेस्ट अच्छा डेवलप करना चाहते हैं, मज़ेदार बनाना चाहते हैं, तो उसमें एक ही बात का आप लोगों को ख्याल रखना है, उसका जो मसाला है उसकी आपने अच्छी से बुनाई करनी है। क्योंकि अगर मसाले की अच्छी सी खुशबू निकल कर आएगी तो और भी मज़ेदार हमारी चीज़ तैयार होगी और देखकर भी खाने का दिल करेगा। तो अब साथ ही हमने यहाँ पर दो अदद टमाटर लिया, इनका हमने पेस्ट बना लिया, बिल्कुल फाइन पेस्ट नहीं बनाया। ये हम डाल देंगे इसमें, मीडियम साइज़ के टमाटर थे और देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया। तो अब हम यहाँ पर इसे कवर कर देंगे और कवर करके तकरीबन तीन से चार मिनट तक पकाएंगे, जब तक जो हमारा मसाला वो अच्छे से तैयार हो जाए, एक मज़ेदार ग्रेवी तैयार हो जाए और फिर Recipe को कंटिन्यू करते हैं। तकरीबन तीन से चार मिनट हो चुके हैं यहाँ पर हमारे मसाले की भुनाई को और माशाल्लाह सुबहान अल्लाह बहुत ही मज़ेदार यहाँ पर भुनाई की खुशबू आ रही है। मसाले जब हमने इसमें ऐड किए सारे सिंपल, एक बार इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इस स्टेज पे हम इसमें डालेंगे एक अदद हमारी और चीज़ जो कि हमने लिया मटर, तकरीबन Half Cup मैंने मटर का लिया, ये हम इसमें डाल देंगे। और ये मटर यहाँ पर मैंने बॉइल्ड लिए हैं क्योंकि मैंने मटरों को बॉईल इसलिए किया है, अगर आप लोग वैसे कच्चे डालना चाहते हैं डाल सकते हैं, लेकिन हमने टाइम बचाने के लिए मटर पहले ही बॉईल कर लिए थे। अगर आप कच्चे डाल देंगे तो उसको गलने में ज़्यादा टाइम लगेगा, लेकिन हमने टाइम यहाँ पर बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना। तो आप पहले मटरों को बॉईल कर लें और फिर इसमें ऐड करें और ऐसे मटर ज़्यादा सॉफ्ट भी हो जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर अच्छे से हमने मिक्स कर लिया। अब इस स्टेज पे हम इसमें डाल देंगे omelette जो कि हमने अपना बना कर रखा है। और ये omelette डालने से भी बहुत ज़बरदस्त फ्लेवर आएगा, जब हम इसे खाएंगे तो आप लोगों को पता चलेगा कि ये कितना टेस्टी है। वैसे भी मेरे ख्याल से हर घर में इसी चीज़ का मसला होता है कि आज क्या बनेगा, आज क्या बनेगा, ज़्यादातर यही चल रहा होता है। अगर आप लोग आम रूटीन में गोश्त, सब्ज़ी, चावल वगैरह बना बना कर थक गए और फिर सोच रहे हैं कि अब क्या बनाएं, तो आप ये रैंडम सी हमारी Recipe बना सकते हैं। बहुत ही आसान है और झटपट से बनकर तैयार हो जाती है, आप मिनटों में इसे इंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पर दो से तीन अदद हरी मिर्चें ली हैं जो कि हम इसमें डाल देंगे और अब करेंगे यहाँ पर अच्छे से मिक्स। तो अगर कोई ऐसी चीज़ हो जाए जिसमें मेहनत भी ना करनी पड़े और बहुत ही ज़बरदस्त तैयार हो जाए तो क्या ही बात है। तो आप इस Recipe को ज़रूर Try करें। अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने चार अदद अपने बॉइल्ड अंडे लिए हैं और अब यहाँ पर हल्के हाथों से इसे मिक्स करेंगे। तो अगर आप लोगों को मेरी ये anda chingari ki recipe अच्छी लगे, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब कर दें। देखिए माशाल्लाह से यहाँ पर हमारी सारी चीज़ें तकरीबन डन हो चुकी हैं। अब हम इसमें डाल देंगे यहाँ पर थोड़ा सा पानी और अच्छे से मिक्स कर देंगे एक बार। और मिक्स करने के बाद अब हम इसे यहाँ पर कवर करके तकरीबन दो से तीन मिनट तक पकने के लिए छोड़ देते हैं, दम पर रख देते हैं और उसके बाद आपसे इसकी फ़ाइनल लुक शेयर करते हैं।
तो लीजिए देखें माशाल्लाह सुबहान अल्लाह हमारी बहुत ही ज़बरदस्त और नहायत आसान anda chingari ki recipe बनकर तैयार हो चुकी है। और माशाल्लाह इसमें आपको क्या ही बताऊँ, ये इतनी ज़बरदस्त बनकर तैयार होती है कि जब आप इसे एक बार बना लेंगे तो आप अपनी रूटीन में इस हमारी recipe को ऐड कर लेंगे, इतनी ज़बरदस्त तैयार होती है। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा हरा धनिया गार्निश करेंगे, फ्लेम को हम कर देंगे बंद और ये हमारी anda chingari ki recipe यहाँ पर हो चुकी है डन। तो अगर आप लोगों ने अभी तक ये recipe नहीं ट्राई की, आप इसको ज़रूर ट्राई करें। Recipe अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर दें, फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ भी शेयर कर दें और चैनल पर नहीं है चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो फिर नेक्स्ट किसी मज़ेदार सी वीडियो से मुलाकात होगी, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।